Everyone, this is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss last topic है बेटा ये हमारा evolution of earth. Evolution of earth भी बोल सकते हैं इसको, या फिर इवोल्यूशन ऑफ लिथोस्फीयर, कि हमारा जो लिथोस्फीयर है वो कैसे बना था। और लगभग आज की जो वीडियो है इसमें मैं जो चैप्टर है वो कंप्लीट कराने की कोशिश है वो करूँगा, क्योंकि मैंने जो भी बेसिक जो टॉपिक्स थे वो आपको सारे के सारे क्लियर हैं वो करा दिए हैं। आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं बेटा एवोल्यूशन ऑफ लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर का फॉर्मेशन है वो कैसे हुआ, इसको बोला जाता है स्थलमंडल। जो स्थलमंडल है उसका जो निर्माण है वो कैसे हुआ, तो सबसे पहले हमने एक प्रोसेस दे, देखी थी अक्रेंस की। अक्रेंस की जो प्रोसेस है उसको हमने देखा था, उसके बारे में थोड़ा बहुत है वो पिछली जो क्लासेज है उसके बारे में हमने पढ़ा था। तो क्या हुआ कि जो लाइटर जो मटेरियल्स थे, जो लाइटर्स जो मटेरियल थे वो कम ऑन the outer surface, वो आउटर सरफेस के ऊपर आ गए, और जो हैवी जो मे-, जो मेटल्स थे वो कहाँ चले गई, वो कोर के अंतर्गत चली गई और कोर के जो फॉर्मेशन है वो कर दी। जैसे आयरन है, निकल है, इन्होंने क्या किया, कोर की जो फॉर्मेशन है उसमें काफ़ी ज़्यादा एक रोल है वो अदा किया। सपोज कर लीजिए ये क्या हो गया, ये होगी कोर हमारी। इसके बाद स्ट्रेटिफिकेशन होने लगा, लेयरिंग, लेयरिंग होने लगी on the basis of density. Density के बेस पर जो लेयरिंग है वो होने लग गई अर्थ के अंतर्गत। जैसे जो हमारा जो कोर बना उसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, इसकी जो डेंसिटी है वो क्या है बेटा, सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलती है। फिर डेंसिटी कम होगी और फिर लास्ट में सरफेस के ऊपर सबसे कम आपको डेंसिटी है वो देखने को मिलती है। तो यहाँ पे क्या है, सिंपल सी बात है बेटा, इवोल्यूशन ऑफ लिथोस्फीयर्स के अंतर्गत आप बता सकते हो कि जो लिथोस्फीयर का जो, जो प्रोसेस हमने देखी थी अक्रेंस की, उसके, उसके अकॉर्डिंग मैं बात करूँ तो जो हैवियर मेटल थे वो फॉर्मेशन करते हैं किसकी, कोर की, या फिर कोर के अंतर्गत है वो चले जाते हैं। अगली चीज़ बताई गई है कि जो लाइट जो मटेरियल होते थे वो कहाँ पे आ जाते हैं, सरफेस पे आ जाते हैं ड्यू टू सेंट्रीफिकेशन। सेंट्रीफिकेशन क्या होता है, सेंट्रीफिकेशन ऑफ अर्थ। अर्थ की जो लेयरिंग है वो होने लग जाती है on the basis of density, density के आधार पे। तो ये हमारा क्लियर हुआ यहाँ तक बेटा। अब हम बात करेंगे evolution of atmosphere and hydrosphere कि जो हमारा जो एटमॉस्फेयर है और जो हाइड्रोस्फीयर है वो कैसे बना है, ये कैसे इवोल्व है वो हुआ है, इस चीज़ के बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस है वो करेंगे बेटा। ये तीन स्टेज के अंतर्गत है वो बना है, वो स्टेज मैंने आपके सामने यहाँ पे लिख रखी है, एक एक को बारीकी से डिस्कस है वो करते हैं बेटा।
देखिए पहले क्या था, प्री मॉडल था of atmosphere by solar wind. पहले क्या था हमारा अर्थ में, ये यहाँ पे क्या थी, पूरी की पूरी एक गैस थी, ये हमारा एटमॉस्फेयर था। यहाँ पे क्या थी, गैस थी, और जैसे ही सोलर रेडिएशन आई, सोलर विंड आई, तो सोलर विंड ने ल्यूज़ कर दिया किसको, हाइड्रोजन और हीलियम को है वो ख़त्म कर दिया। और इसके अंतर्गत एक, एक टाइप से मैं कहूँ कि डी गैसिंग होनी स्टार्ट है वो हो गई। क्या हुआ, डी गैसिंग है वो स्टार्ट हुई। और सेकंड स्टेज के अंदर यदि मैं बात करता हूँ तो इसमें जो हमारी जो इंटीरियर जो अर्थ है उसने भी काफ़ी बड़ा योगदान है वो दिया है डीगैसिंग को करने में। इन ये जो हाइड्रोजन और हीलियम गैसेज है इनको काफ़ी ज़्यादा मैं कहूँ कि ख़त्म करने के लिए काफ़ी बड़ा योगदान है वो दिया है। जैसे आपको पता है कि जब हमने एक बार आपको जो बेसिक Geography के अंतर्गत भी बताया था कि जब वोल्केनो आते हैं, ज्वालामुखी हैं वो आप आते हैं, तो वहाँ पे आपको अलग-अलग तरह की जो गैसेज हैं वो देखने को मिलते हैं, वाटर वेपर्स हैं वो देखने को मिलते हैं, और ये सारे के सारे क्या होते हैं हमारे अर्थ के ऊपर हैं वो आ जाते हैं। इनकी वजह से क्या हुआ है, हमारे एटमॉस्फेयर का भी फॉर्मेशन है वो देखने को मिला है बेटा। अपने यहाँ पे बताऊँ मैं, आपने स्प्रिंग के बारे में सुना होगा, ठीक है ना, स्प्रिंग के बारे में भी सुना होगा, उनके साथ भी ये यही जो प्रोसेस है वो होती है। गीज़र के बारे में सुना होगा। हमारे यहाँ पे जो गीज़र है वो आपको देखने को मिलता है हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत, ठीक है ना। जब आप क्लास ट्वेल्थ के अंदर हो जाओगे तब आपको ये सारी जो चीज़ें हैं वो वहाँ पे देखने को मिलेगी। यहाँ से एक एनर्जी है वो निकलती है जिसको जियोथर्मल एनर्जी के नाम से भी जाना जाता है बेटा। तीसरी स्टेज में क्या है बेटा, जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस की वजह से क्या था, पहले जो सी ओ टू है उसकी जो मात्रा है वो काफ़ी ज़्यादा थी अर्लियर टाइम के अंतर्गत। जैसे ही ऑक्सीजन आई तो ऑक्सीजन ने क्या कर दिया, इसको स्टेबल कर दिया, ठीक है ना, इसको क्या कर दिया, स्टेबल कर दिया इस कंडीशन को, और जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स थे उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल का काम है वो किया एक और, और इसी प्रोसेस से किसका फॉर्मेशन हुआ, हाइड्रोस्फीयर का जो फॉर्मेशन है वो आपको देखने को मिला। तो ये चीज़ें हैं वो मैंने आपको बतानी थी बेटा। अब इन्हीं चीज़ों को मैंने यहाँ पे सिंपल लैंग्वेज के अंदर लिख भी रखा है, चलिए अब इनको डिस्कस करते हैं। देखिए इसमें क्या लिख रखा है, हमारा जो इंटीरियर जो अर्थ है उससे क्या क्या चीज़ें निकली, वाटर वेपर से कम आउट वो निकले and which went to the atmosphere, वो हमारे अपर एटमॉस्फेयर के अंतर्गत गए और उसने क्या करा, प्रिपिटेशन की जो घटना है वो घटी, मतलब रेनफॉल है वो होने लगी। और रेनफॉल होने के बाद क्या हुआ, after the precipitation photosynthesis increase the quantity of oxygen, जो ऑक्सीजन जो फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस है वो लगातार क्या होने लगी, इंक्रीज है वो होने लग गई। Then hydrogen was stable, वो क्या हो गई, हाइड्रोजन है वो स्टेबल हो गई बेटा। Then water was form, और वाटर की जो फॉर्मेशन है वो होने लग गई।
And in this way hydrosphere was create, और इसी की वजह से किसका फॉर्मेशन हुए, हाइड्रोस्फीयर की जो, जो फॉर्मेशन है वो हुई, या हाइड्रोस्फीयर है वो क्रिएट हुआ। And a water cycle start, एक वाटर साइकिल है वो भी स्टार्ट होगी। पहले क्या था, वाटर वेपर से वो निकले अर्थ से, उसने एटमॉस्फेयर में गया और एटमॉस्फेयर में क्लाउड बनाए, और क्लाउड बनाने के बाद बारिश हुई, और फिर बारिश होने के बाद वो अर्थ पे इकट्ठा हो गया एक जगह, फिर उसके अंतर्गत इवेपोरेशन है वो हुआ, और फिर वो वापस वही जो प्रोसेस है वो चलती रही बेटा। तो ये आपको बताना था। So we can say that the evolution of atmosphere only contribution of the evolution of hydrosphere. तो ये सारी जो चीज़ें हैं, मतलब वी कैन से दैट, आप कह सकते हो कि evolution of atmosphere only contribute to the evolution of, of hydrosphere, कि जो एटमॉस्फेयर का जो फॉर्मेशन है उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो योगदान है वो किसने दिया है, हाइड्रोस्फीयर्स ने है वो प्रोवाइड किया है बेटा। तो यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है वो सेकंड कंप्लीट हुआ है बेटा। थर्ड की आपको जो वीडियो है वो काफ़ी जल्दी ही देखने को मिलेंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ऐसी ही वीडियो देखने के लिए। Thank you and thank you very much.